भाषा और शब्दों के धागों से हमें अपने इतिहास की जड़ें मिलती हैं। हमारे बोधिसत्व बाबा साहब कहा करते थे ना कि जो अपना इतिहास नहीं जानता वो अपना इतिहास नहीं बना सकता। पाली में सुत्त है झान सुत्त, अंगुत्तर निकाय में ये झान शब्द संस्कृत में हो गया ध्यान। जब भी कोई कुछ नकल करता है तो वो सोचता है कि असल किसी को पता ना चले, या असल में कुछ ना कुछ ऐसी मिलावट करो कि वो जो है नकल ही असल दिखाई दे। और भारत में ये खेल बहुत हुआ है। और हम देखते हैं कि जीवक भगवान बुद्ध के पास बार-बार आते हैं और भिक्षुओं की बीमारियों का इलाज करते हैं, उनको चिकित्सा देते हैं। और विनय पिटक में हम देखते हैं कि भिक्षुओं को चिकित्सा का भी ज्ञान हुआ करता था। संस्कृत साहित्य, संस्कृत साहित्य की सबसे पहले रचना बौद्धों ने ही की है। आप देख लीजिए, यहाँ से लेके यूनान तक, अफगानिस्तान तक, जहाँ कहीं भी हमको बौद्ध अवशेष मिलते हैं मूर्तियों के रूप में, ये सब महायानियों की देन है। हमको बड़ा गर्व भी होता है कि फलानी खुदाई में मूर्ति मिली है, अमुक जगह मूर्ति मिली है। ये देन महायानियों की है जो सिद्ध करता है कि इस धरती का चप्पा चप्पा भगवान बुद्ध का है। तो ये जो आर्य शब्द है ये मूलतः पाली भाषा का है और मूलतः भगवान बुद्ध के वचन है। पिछले 18 साल से भारत में पाली भाषा का एक महान उत्सव चल रहा है। 18 साल से उत्सव चल रहा है। बोधिसत्वों के संकल्प में छोटे-मोटे संकल्प नहीं होते हैं। इन संकल्पों में ऊर्जा होती है, उनके प्राण सम्मिलित होते हैं, उनकी चेतना सम्मिलित होती है कि भारत की धरती पर आज जो बुद्ध धम्म दिख रहा है, इसका एकमात्र श्रेय बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को है। जिंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना, पाँव बख्शे हैं तो तौफीक के सफ़र भी देना, तौफीक के सफ़र यानी यात्रा की ताकत। जिंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना, पाँव बख्शे हैं तो तौफीक के सफ़र भी देना। गुफ्तगू तुमने सिखाई है, मैं तो गूंगा था, अब मैं बोलूँगा, अब मैं बोलूँगा तो मेरी बातों में असर भी देना। अपने महान युग के महान बोधिसत्व बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की इस जागृत भूमि से आप लोगों से संबोधित हूँ। भगवान बुद्ध की भूमि सारनाथ, कुशीनगर, संकिसा, श्रावस्ती की भूमि से इस भूमि को नमन करता हूँ।
और ये जो आज का विषय रखा है, बड़ा प्यारा विषय है। और सुबह से मैं देख रहा हूँ कि क्रमिक रूप से धीरे धीरे ये अखिल भारतीय पाली भाषा साहित्य सम्मेलन नागपुर 2024 एक ऊंचाई की ओर चलता चला जा रहा है। एक से एक व्यक्तित्व यहाँ आ रहे हैं, जा रहे हैं और हर कोई गागर में सागर उंडेल कर अपनी बातें रख रहे हैं। मैं भी सोच रहा था कि बोलने से पहले मैं निवेदन करूँगा कि सरस्वती सर के हाथ से माइक ले लो और उनकी कलाई से घड़ी निकाल लो। लेकिन सर ने मतलब कहाँ से मेरी दुआ सुन ली, वो दोनों नौबत नहीं आ रही है और उन्होंने पर्याप्त समय दिया कि हम अपनी बात कह पाएँ। मैं एक बार मुद्रा राक्षस जी के साथ जा रहा था रायबरेली, नहीं जा रहा था आजमगढ़। आजमगढ़ में वो शबाना आज़मी जी का कार्यक्रम था, कैफ़ी आज़मी की याद में। मुद्रा राक्षस जी उत्तर भारत के बड़े अच्छे विख्यात लेखक थे, कुछ लोग उनके नाम से वाकिफ़ होंगे। और अक्सर होता है कि जो चीफ गेस्ट होता है, मुख्य वक्ता होता है, उसको बड़ी देर के बाद बुलाते हैं, क्योंकि वो उसी एक चेहरे को दिखा के बहुत लोगों को बुलवाना होता है। <laughs> तो वो कह रहे थे इतनी दूर से आया हूँ तो आया तो बोलने की हुड़क में ही हूँ। <laughs> और वही बात अपने साथ भी है कि आया हूँ तो कुछ आप लोगों के साथ साझा करने के लिए आया हूँ। और ये जिस भी कौम में इस तरीके का वैचारिक साझेदारी, वैचारिक संवाद चलता रहता है, उस कौम को जिंदा कौम कहते हैं। जिस कौम के बीच संवाद बंद हो जाता है वो कौम मर जाती है। इसलिए भी हम नागपुर के इस आयोजन का हमेशा ही अभिनंदन करते हैं कि हम अपने जिंदा होने का सबूत दे रहे होते हैं। मुझे लियो टॉलस्टॉय की एक छोटी सी कहानी याद आती है। कहानी ऐसी है कि सड़क किनारे एक भिखारी और उसके दाएं और बाएं बैठे हुए भिखारियों की कतार। उस भिखारी को कुछ हो जाता है, संक्रामक रोग, तो उसके दाएं बाएं की भिखारी भी बीमार पड़ने लगते हैं, तो एक एक करके उसके दाएं और बाएं की कतार खाली हो जाती है। वो अकेला बचता है और बीमारी उसकी ऐसी है कि उसको हिदायत दे दी जाती है कहीं से हटना नहीं है, और लोग उसको भीख देना भी बंद कर देते हैं। और आखिर वो अपनी संक्रामक बीमारी से मर जाता है। राज्य के राजा की या शासक की <clears throat> ऐसी राज्यादेश होता है, इसको वहीं कब्र खोद के गाड़ दो।
लाश लेके शहर में घूमेंगे तो उसकी बीमारी पूरे शहर में फैल जाएगी। अपने मुंह के ऊपर मास्क लगाकर मजदूरों ने उसकी वहीं कब्र खोदी और कब्र खोदते खोदते उनका फावड़ा, उनका कुदाल एक मटके से टन से बोला। जब उसको सजगता से धीरे धीरे खोद के निकाला तो देखा क्या, उसके नीचे सोने की मोहरों से भरा हुआ स्वर्ण मुद्राओं का एक बहुत बड़ा सा मटका था। लियो टॉलस्टॉय की कहानी खत्म कहाँ होती है कि सारी जिंदगी खजाने पे बैठ के भीख मांगता रहा। आज हम भारत और भारत के बौद्धों की स्थिति ऐसी ही है। खजाना हमारे पास है और हम दुनिया के सामने भिखारी ऐसे बने हुए हैं। मैं उस खजाने की कुछ मोहरों को आपसे परिचित कराने की बात करूंगा। क्या होता है कि ये जो विषय रखा है, हम डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी का बड़ा अनुमोदन करते हैं, बौद्ध पर्यटन, धम्म लिपि और पाली भाषा के नए आयाम। भाषा और शब्दों के धागों से हमें अपने इतिहास की जड़ें मिलती हैं। हमारे बोधिसत्व बाबा साहेब कहा करते थे ना कि जो अपना इतिहास नहीं जानता वो अपना इतिहास नहीं बना सकता। गणित में जो लोग गणित की पृष्ठभूमि से हैं, आपने पढ़ा होगा ट्रिग्नोमेट्री में sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta. कितने लोग इन शब्दावली से वाकिफ हैं, जरा हाथ उठाना। कितने अधिक लोग इससे वाकिफ हैं, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta. ये जो साइन शब्द है ग्रीक भाषा से, हम यहाँ ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि ये शब्द यात्रा करते हुए भारत से वहां तक गया है। ज्या, त्रिज्या, त्रिज्या में होता ना जिसे हम रेडियस बोलते हैं, उसमें जो ज्या है, ज्या आधा जाओ या, ये ज्या शब्द जब अरब गया तो अरब में इसको जेब कहा गया। अपनी सुविधा के मुताबिक शब्दों में तब्दीलियां होती रहती हैं। तो भारत का ज्या अरब में जेब बन गया। अरब से जब ये ग्रीक में गया तो ग्रीक के लोगों ने ये सोचा कि जेब का मतलब सीने पर लगी हुई पॉकेट होगी, तो उनके यहाँ सीने के लिए जो भाषा, जो शब्द था वो था सिनुस। तो सिनुस के कारण उन्होंने ज्या, जेब, जेब का सिनुस, सिनुस से बना साइन थीटा। तो शब्दों के धागे पकड़िए तो यात्रा चलती है।
पाली में सुत्त है झान सुत्त। अंगुत्तर निकाय में ये झान शब्द संस्कृत में हो गया ध्यान। पिछले सत्र में इसके ऊपर काफी विस्तार से चर्चा हो चुकी है और डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी ने बड़ी प्यारी सी बात कही कि कौन पहले कौन बाद, इसकी चर्चा करने की जरूरत नहीं है। संस्कृत भाषा का नाम उसकी उत्पत्ति की ओर संकेत कर रहा है कि ये किसी कथित को संस्कारित करके जो नई भाषा विकसित हुई है उसका ही नाम संस्कृत है, उसका नाम ही उसका भेद खोल रहा है। बताया गया कि उसके पूर्व में छांदस चलती थी। छांदस का अर्थ होता है छंदबद्ध। दरअसल क्या है, हर भाषा अपने भाषा होने से पहले, जो भाषा विज्ञान कहते हैं ना, भाषा विज्ञान में हर भाषा अपनी भाषा होने से पहले बोली होती है। बोली को जब क्रमिक रूप से व्याकरणबद्ध किया जाता है और व्याकरणबद्ध होने के बाद जब उसमें साहित्य रचना होती है तब उसको भाषा बोलते हैं। दुनिया की सभी जातियों में, कौमों में शुरू शुरू में बोली जो होती छांदस होती है। क्यों? क्योंकि हमें छंदों में काव्यात्मक रूप से याद करना आसान होता है। इसलिए वेदों के भाष्य पाणिनि के व्याकरण से नहीं होता है, वेदों के भाष्य सायण के व्याकरण से होता है। सायण यही कल्याण में उनकी समाधि है, महाराष्ट्र में समाधि है। पाणिनि, पाणिनि जो है अनुष्टुप छंद के आविष्कार करता है और हमारे जितने महाकाव्य हैं, जिनको रामायण, महाभारत और बीच के और जो काव्य हैं, ये ज़्यादातर काव्य सब के सब अनुष्टुप छंद में हैं और ये रचना पाणिनि की है। ये भी सिद्ध करता है कि ये सारे संस्कृत ग्रंथ बहुत ही कालांतर के हैं। फिर भी हम इसके विस्तार में न जाकर बात कर रहे हैं झान। झान शब्द संस्कृत में हो गया ध्यान। जब ध्यान शब्द यहाँ से यात्रा करते हुए आचार्य बोधिधर्म के द्वारा चीन पहुंचा तो चीन में धा शब्द नहीं था, धा शब्द अक्षर नहीं था, तो वो इसको उच्चारित करते थे चान। चीन से जब ये शब्द तिब्बत गया तो तिब्बत में इसका उच्चारण हुआ घान। तिब्बत से जब ये शब्द कोरिया गया, अभी पिछले दिनों में जब मैं कोरिया गया था, दक्षिण कोरिया, वहाँ मैंने ध्यान के मेडिटेशन सेंटर्स देखे और वहाँ वो उसको बोलते हैं सॉन या सॉन जॉन। तो झान संस्कृत में बना ध्यान, चीन में बना चान, तिब्बती में बना घान, तिब्बत से कोरिया गया तो बना जॉन या सॉन जॉन, कोरिया से वियतनाम गया तो वहाँ ये शब्द बना थिएन, और वियतनाम से जब ये शब्द जापान गया तो वो शब्द बना जेन।
आप देख रहे हैं शब्दों की यात्रा, ध्यान, ध्यान, घान, जॉन, जॉन, थिएन, जेन। आज की तारीख में एकदम से कौन देख के पहचान सकता है कि साइन थीटा की उत्पत्ति भारत के जिया से है, जेन की उत्पत्ति भगवान के ध्यान से है। लेकिन शब्द यात्रा करते हैं, शब्दों का अपना पर्यटन होता है और शब्दों के जरिए हम देखते हैं कि पाली भाषा में सात, आठ, नौ, दस <clears throat> इनके लिए क्या से शब्द हैं? सत्त, अट्ठ, नव, दस। यही संस्कृत में क्या हो गए? सप्तम, अष्टम, नवम, दशम। यही ग्रीक में और रोम में जाकर हो गए सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। आप देखें ना, ऑक्टा ऑक्टागोनल होता है, ऑक्टोपस होता है, डेसिमल होता है, डेकामीटर होता है। ये अपने आप उद्घाटित कर रहा है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर क्रमशः सातवें, आठवें, नौवें और दसवें महीने हैं। लेकिन आज की तारीख में दिसंबर बारहवां महीना है। लेकिन नकल ना लगे इसलिए रोमन साम्राज्य के लोगों ने जनवरी और फरवरी जेनस के नाम पे जनवरी और फेब्रुआ के नाम पे फरवरी, दो नए महीने जोड़कर पहला दूसरा महीना जनवरी और फरवरी बना दिए। जब भी कोई कुछ नकल करता है तो वो सोचता है कि असल किसी को पता ना चले, या असल में कुछ न कुछ ऐसी मिलावट करो कि वो जो है नकल ही असल दिखाई दे। और भारत में ये खेल बहुत हुआ है, बहुत सारा होता रहा है। कभी हमें याद है, हमने बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के जन्म शताब्दी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में एक तरीके से इस क्षेत्र में काम शुरू किया और समन्वय सेवा संस्थान की स्थापना की। और जब मैं उस समय ध्यान की, परित्त पाठ की, सुत्तों के पाठ की बात करता था तो हमारे आसपास के लोग मेरे ऊपर बड़े आरोप लगाते थे। लेकिन अब धीरे-धीरे वो प्रबुद्धावस्था आई है। अब हम बोल रहे हैं और वो कह रहे हैं सर आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि हम अपनी जड़ों की ओर लौट रहे हैं। हमारी स्थिति वो भिखारी की जैसे खजाने में बैठे हैं लेकिन भीख मांग रहे हैं। ये खजाना है हमारा। सप्तम, अष्टम, नवम, दशम, इनसे बना है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। जिन लोगों को अभी हमारी भिक्षुनियाँ चर्चा कर रही थी कि विनय पिटक में, विनय पिटक में आप जब पढ़ेंगे तो औषधि स्कंद है और हम देखते हैं कि जीवक भगवान बुद्ध के पास बार-बार आते हैं और भिक्षुओं की बीमारियों का इलाज करते हैं, उनको चिकित्सा देते हैं। और विनय पिटक में हम देखते हैं कि भिक्षुओं को चिकित्सा का विज्ञान हुआ करता था।
जब तीसरी संगीति के बाद सम्राट अशोक ने भारत से नौ अभियान भेजे पूरी दुनिया में, एशिया के देशों में, यहाँ तक कि बैक्ट्रिया तक, यूनान तक, यूनान में मज्झंतिक दीपवंश महावंश जो उस भिक्षु का नाम उद्घाटित करते हैं मज्झंतिक, कि वहाँ तक भारत के भिक्षु गए, थेर गए, महाथेर गए, तो वो खाली धम्म लेकर नहीं गए, अपने साथ और विद्याएँ भी लेकर गए। विद्याएँ लेकर गए, उसके साथ चिकित्सा विद्या भी गई। इसलिए ग्रीक में, रोमन में चिकित्सा के लिए जो शब्द है, थेरों से निकली विद्या के कारण उसका नाम थेरेपी है। मैं बताना ही चाह रहा हूँ कि पाली भाषा, लोग कहते हैं संस्कृत भाषा भारत की सभी भाषाओं की जननी है, हमें इसमें कोई संदेह भी नहीं है, इस पर बहस भी नहीं करना है। भाषाविद हैं, भाषाविदों का अपना अध्ययन है, वो गलत नहीं कह रहे हैं कि संस्कृत भाषा सभी भाषा की जननी है, लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि पाली भाषा जननी की जननी है। ये माँ की माँ है, ये नानी है। लेकिन जब आप इसकी यात्रा को झान, ध्यान, चान, घान, जॉन, थिएन, जेन तक देखते हैं तो ये परनानी की परनानी निकलती है। ये ना केवल यहाँ बल्कि दुनिया की भाषाओं की उत्पत्ति, दुनिया की संस्कृति की उत्पत्ति, जैसे हम देखते हैं मगध। सवेरे के सत्र में बता रहे थे ना कि हम पाली को मूलतः मागधी बोलते थे, क्योंकि मगध प्रांत में बोली जाती थी। एक समय ऐसा था कि मगध जो था दुनिया का सांस्कृतिक केंद्र कहा जाता था, cultural capital of the world, Bharat नहीं दुनिया का कहा जाता था। मगध, महामगध, ये शब्द यात्रा करते हुए महामद, मोहम्मद, मुहम्मद होता चला गया। ये शब्द ऐसी यात्रा का आप देखते हैं कि उर्दू में, फारसी में, अरबी में शब्द है बुत, अलबुत, बुतपरस्त। बुत शब्द बुद्ध के लिए है। सुमन्यास, बौद्ध श्रमणों के लिए जो शब्द है वो सुमन्यास, वो श्रमणों से उत्पन्न है। ये ऐसा नहीं कि हम आपको सिद्ध कर रहे हैं, हमको बुद्ध से प्यार है, भगवान बुद्ध से प्यार है, हम इसलिए ऐसी बात कर रहे हैं। इसके ऊपर बहुत सारे रिसर्च हुए हैं। हमारी जो 2006 में पुस्तक छपी थी बुद्ध का चक्रवर्ती साम्राज्य, उसमें मैंने एक चैप्टर लिखा था बौद्ध सूफी हो गए। उस किताब को लखनऊ में एक मुस्लिम स्कॉलर ने मस्जिद में बुलाकर और अपनी मैगजीन में उस चैप्टर को छापा और वहाँ मेरा व्याख्यान कराया कि आपकी उत्पत्ति की जड़ें कहाँ से हैं। पाली भाषा जो मैं एक एक शब्दों के ऊपर बता रहा हूँ, ऐसे कुछ शब्द हैं, जैसे अपना पाली भाषा का शब्द है मेत्ता। कहने की आवश्यकता नहीं, मेत्ता का अर्थ क्या है? मेत्ता, मैत्री, मित्र, सुखद। अब शब्दों के कभी-कभी ठीक-ठीक वही अर्थ रहते हैं और कभी-कभी उनके निहितार्थ देखे जाते हैं। मेत्ता शब्द हिब्रू भाषा में बिस्तर के लिए है। बिस्तर क्या होता है? हमारे लिए सुखदाई होता है। बिस्तर पे हमको सुख मिलता है। मित्र से हमको क्या मिलता है? सुख मिलता है। मेत्ता हिब्रू में मेत्ता शब्द यहाँ से जाकर मेत्ता हो जाता है और यही लैटिन भाषा में मैट्रेस हो जाता है। मैट्रेस, गद्दा, गद्दा हमारे लिए सुखदाई होता है। यही शब्द विज्ञान की एक शाखा निर्मित करता है जिसको मेटलर्जी बोलते हैं, धातु विज्ञान। मेटलर्जी में क्या करते हैं हम? रॉ मटेरियल को, रॉ मैटर को सुखद स्थिति में लाने के लिए पिघलाते हैं, उसके ऊपर बहुत सारी प्रोसेसिंग करते हैं और उसको किसी प्रकार से उपयोगी बनाते हैं। लेकिन अभी आपको प्रत्यक्ष नहीं दिखाई देगा कि मेटलर्जी की, मेटलर्जी की उत्पत्ति मेत्ता से है या मैट्रेस की उत्पत्ति मेत्ता से है। लेकिन जब शब्दों की यात्रा करते हैं, मैं इस जब लखनऊ मैंने पढ़ा था, फिर मैंने डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी को फ़ोन किया कि ये जो विषय दिया है बौद्ध पर्यटन धर्म लिपि, तो उन्होंने स्वीकार किया कि वो जितने विषय हैं वो सब हमारे दिए हुए हैं। तो आपके जैसे विद्वान इसके लिए <clears throat> हैं भी। ऐसे ही कंप्यूटर में <clears throat> कंप्यूटर में जो नंबर सिस्टम काम करता है वो नंबर सिस्टम कहलाता है बाइनरी नंबर सिस्टम। कितने लोग जानते हैं कंप्यूटर हमारा बाइनरी नंबर सिस्टम पे काम करता है? जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वो द्वि अंक प्रणाली पर काम करते हैं, जिसको हम ज़ीरो और वन कहते हैं या ऑन और ऑफ कहते हैं। ये जो बाइनरी नंबर सिस्टम आया, क्रमिक रूप से भारत से चीन गया धम्म। चीन में एक किताब है the book of I Ching. Book of I Ching, इसके बारे में विवरण दिया एक ईसाई मिशनरी ने जर्मन मैथमेटिशियन लिबनिट्स को।
और लिबनिट्स ने उसके आधार पर बाइनरी नंबर सिस्टम डेवलप किया, जिस पर आज कंप्यूटर काम कर रहा है। कितना गर्व से सीना फूल जाने वाली बात है कि इस भाषा से कंप्यूटर चल रहा है। लेकिन मिथ्यावादी कहते हैं यही सबसे सुंदर भाषा है उनकी ही, जो बिटिया है वो। <laughs> लेकिन दोनों के बीच में माँ बेटी जैसा संबंध है। मैं इसके लिए कहता हूँ संस्कृत या पाली, इनके बीच माँ बेटी जैसा संबंध है। आप कहो कि बेटी पहले हुई है कि माँ पहले हुई है, विवाद करना अच्छी बात नहीं है, दोनों का आदर करने की ज़रूरत है। और सच में जैसा कि डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी ने कहा, संस्कृत साहित्य, संस्कृत साहित्य की सबसे पहले रचना बौद्धों ने ही की है। उसके बाद में और साहित्य संस्कृत में रचा गया। सबसे पहले कि सारा का सारा त्रिपिटक ही संस्कृत में रचना की गई, जिसे हम महायान बोलते हैं। और मैं दो बातों को आप सब प्रबुद्ध लोगों से कहना चाहता हूँ। एक बात तो भाषा को लेके विवाद और दूसरा यान को लेके विवाद अपने दिलो दिमाग से निकालिए। अभी भी बहुत सारे ऐसे थेरवादी लोग हैं। थेरवादी के मतलब उनके अंदर वाद बैठा हुआ है कि वो महायानियों को कुछ हीन दृष्टि से देखते हैं। लेकिन अगर आप देख लीजिए, यहाँ से लेके यूनान तक, अफगानिस्तान तक, जहाँ कहीं भी हमको बौद्ध अवशेष मिलते हैं मूर्तियों के रूप में, ये सब महायानियों की देन है। हमको बड़ा गर्व भी होता है कि फलानी खुदाई में मूर्ति मिली है, अमुक जगह मूर्ति मिली है। ये देन महायानियों की है जो सिद्ध करता है कि इस धरती का चप्पा चप्पा भगवान बुद्ध का है। और हम महायानियों के प्रति एक हीन भाव भी रखते हैं। ये हीन भाव रखने की आवश्यकता नहीं है। यही भाषा को लेके भी कहूँगा, क्योंकि ये जो हमारे अंदर मन के अंदर छुआछूत बना है, चूंकि हम उसी व्यवस्था से निकले हैं ना, तो हम लगातार कुछ न कुछ इस तरीके की बातों को अपने, और इसलिए हम फैल नहीं पा रहे हैं। इतनी बड़ी कीमती सभ्यता हमारे हाथ में होते हुए, इतनी कीमती संस्कृति हमारे हाथ में होते हुए हम उसमें फैल नहीं पा रहे हैं। पाली भाषा में भगवान के लिए शब्द प्रयोग हुआ है भग, या भगवा, या भग्गा। यही ईरानी, ईरानी भाषा में ये शब्द हो गया बग्गा, यही अरबी में हो गया पैगा, और इसी पैगा से बन गया पैगंबर। पैगंबर जो पैगाम लेके आता है, भगवान बुद्ध पैगाम लेके आए। मज्झिमा पटिपदा तथागतेन अभिसंबुद्धा, तथागत ने मध्यम मार्ग खोज निकाला है।
तो खाली भारत की भाषाओं की उत्पत्ति की बात नहीं कर रहा हूँ, दुनिया की भाषाओं और संस्कृति की बात कर रहा हूँ। उसकी उत्पत्ति के स्रोत हमें पाली भाषा में, हमें भगवान बुद्ध के धम्म में मिलते हैं। बशर्त हम अपने दिल को इतना बड़ा करके देखने का नज़रिया पैदा करें। हमारे बीच में एक मान्यता चली आ रही है, आर्य भारत के बाहर से आए। हमारे बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर इस स्थापना को खारिज करते हैं। जिन लोगों ने राइटिंग एंड स्पीचेस पढ़ी हैं वो इस स्थापना को खारिज करते हैं। सच क्या है, भगवान का जो पहला उपदेश है वो आर्य अष्टांग मार्ग है, जिसे अर्य अठंग को मग्गो बोलते हैं। अर्य से आर्य, आर्य सत्य है, अर्य सच्चानी। तो ये जो आर्य शब्द है ये मूलतः पाली भाषा का है और मूलतः भगवान बुद्ध के वचन है। हम टाई पहने हैं, कोट पहने हैं, शर्ट पहने हैं, ये हमने किसकी नकल की है? अंग्रेजों की नकल की है। नकल कोई किसकी करता है? जिनको अपने से किसी मायने में श्रेष्ठ समझता है, अपने से अधिक सुसंस्कृत समझता है। अक्सर हमारे प्रबुद्ध लोग इस तरीके का आरोप लगाते हैं, ये हमारी संस्कृति, हमारी भाषा, हमारा चिन्ह, इसकी उन्होंने नकल कर ली है। कोई आरोप की जरूरत नहीं है। आपको गर्व होना चाहिए कि हम इतने श्रेष्ठ हैं कि लोगों ने मेरी नकल की है। आर्य भारत के बाहर से नहीं आए। इस वाक्य को यूँ कहने की आवश्यकता है, जो भारत के बाहर से आए उन्होंने अपने आप को आर्य कहना शुरू किया। इस शब्द की महत्ता को देखते हुए ये जो आर्य शब्द है, यही क्रमिक यात्रा करते हुए अरियान और अंततः ईरान बना है। ईरान में आज भी जैसे भारत का सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार है भारत रत्न, ऐसे ईरान का सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार आर्य मेहर है। वहाँ आर्य मेहर यूनिवर्सिटी है। 1978 में सम्राट रजा पहलवी को आर्य मेहर पुरस्कार दिया गया था। ये जो आर्य शब्द की यात्रा है वहाँ से यहाँ नहीं है, यहाँ से वहाँ है। लेकिन हम में से ज्यादातर लोग क्या करते हैं, शीर्षासन चिंतन करते हैं, सिर नीचे पैर ऊपर करके विचार करते हैं। हम इसको शीर्षासन चिंतन करते हैं। सीधे खड़े होके देखो तो आपको दिखाई देगा कि आपके मस्तक पर बुद्ध हैं। बुद्ध जो है दुनिया के शीर्ष पर हैं, बुद्ध की संस्कृति शीर्ष पर है। हंगरी, हंगरी की राजधानी है बुदापेस्ट। हंगरी का एक रिसर्चर 1864 में, आपको बताएँ कि जब भी व्यक्ति के अंदर थोड़ी सी भी समझदारी पैदा होती है तो समझदारी सामाजिक पैदा हो, राजनीतिक पैदा हो और अंततः आध्यात्मिक पैदा हो, तो वो अपने स्रोत की ओर लौटने का प्रयास करता है, अपना स्रोत खोजना शुरू करता है। जैसे हमारे महान बोधिसत्व ने स्रोत खोजना शुरू किया, हु वर द शूद्रास, शूद्र थे कौन? स्रोत खोजा और खोजते खोजते किस निष्कर्ष पे पहुंचे कि शूद्र वास्तव में मूलतः इस देश के किसी समय बौद्ध थे। न केवल बौद्ध थे बल्कि वो शासक थे। आज जो महार हैं, ये राष्ट्र पूरा महारों का राष्ट्र था, इसलिए महाराष्ट्र था। कभी महारों का राष्ट्र महाराष्ट्र था, आज महार अपने को अछूत समझ रहे हैं, व्यवस्था ने बना दिया। ये श्रमण परंपरा जो क्रांति प्रतिक्रांति का दौर है, उस दौर में इस तरीके के उथल पुथल हुए हैं। तो हंगरी का एक रिसर्चर है, वो अठारह में अपने अस्तित्व की, अपनी कौम के अस्तित्व की खोज करते करते भारत आया। भारत आके लद्दाख में रहा, लद्दाख में 18 महीने रहा और 18 महीने रहकर यहाँ उसने, मैं इन सारी, या आजकल तो ऐसी बात है ना कि मैं जो बोल रहा हूँ उसको गूगल पे सर्च करो कि Rajesh Chandra सही बोल रहे हैं गलत बोल रहे हैं। गूगल पे सर्च करो history of Budapest, who is the researcher, आपको मिलेंगे सब जानकारियाँ। और मूल पुस्तकों से जाके देखिए तो और अच्छी बात है। तो वो वहाँ का हंगरी का कसोरी सोमा नाम का रिसर्चर, वो अठारह में भारत आया, 18 महीने यहाँ रहा और वो खोज पाया कि हमारी राजधानी बुदापेस्ट का नाम बुद्ध के नाम पर है। आप देख रहे हैं कि भारत कितनी दूर तक प्रभावित कर रहा है, बुद्ध की संस्कृति कितनी दूर तक प्रभावित कर रही है। अफ्रीकी देश है इथोपिया। इथोपिया पाली भाषा में शब्द है इत्थी, क्या अर्थ होता है? स्त्री। और यहां से जो शब्द यात्रा करते करते वहां इस शब्द का अर्थ हो गया देवी। Ethiopia is a country of goddess, देवी का देश है। और अब जैसे जैसे दुनिया में बुद्ध का धम्म फैलता चला जा रहा है, ये हम नहीं कह रहे हैं, दुनिया के रिसर्चर्स कह रहे हैं, स्कॉलर्स कह रहे हैं, जितनी तेजी गति के साथ दुनिया में बुद्ध का धर्म फैल रहा है, यूरोप के स्कॉलर्स, यूनिवर्सिटी के स्कॉलर्स, उनका समाजशास्त्रियों का कहना है जिस गति से उस मुल्क में, उन मुल्कों में बुद्धिज़्म फैल रहा है, 2050 तक आधा यूरोप बौद्ध हो जाएगा।
बहुत सारे यूरोपियंस हर साल हम उनको आमंत्रित करते हैं, आते हैं, त्रिपिटक चैंटिंग होती है और ये सब उनके कहने हैं। अभी अमेरिका में बर्कले नाम का शहर है, बर्कले शहर को अमेरिका की बुद्धिस्ट कैपिटल कहा जाता है। जैसे उत्तर भारत में किसी समय इलाहाबाद को इंटेलेक्चुअल कैपिटल कहा जाता था, दक्षिण भारत में पुणे को महाराष्ट्र की इंटेलेक्चुअल कैपिटल कहा जाता था। ऐसे आज की तारीख में अमेरिका में बर्कले को वहाँ की बुद्धिस्ट कैपिटल कहा जाता है। और वहाँ जो बुद्धिस्ट हो रहे हैं वो महार नहीं है, वो अछूत नहीं है, हॉलीवुड की सेलिब्रिटीज हैं, लेबोरेटरीज में रिसर्च कर रहे साइंटिस्ट हैं, बड़े-बड़े पत्रकार हैं, कोई पॉप सिंगर है, साधारण लोग नहीं हैं, वो असाधारण लोग हैं। यहाँ इसको इसलिए इतना ज़्यादा बदनाम किया जाता है ताकि आप उजले चेहरे के ना दिखाई दें। लेकिन हमें अपने उजले चेहरे को दिखाने के लिए हमने अपने दिल दिमाग को रोशनी से भरना होगा। हमें अपने पूरे दिल को इतना बड़ा करना होगा जिसमें पूरी दुनिया समा जाए। जो हमें समा लेने के लिए व्याकुल हैं, हमें उनको अपने में समा लेना होगा। अभी हम कुछ और शब्दों के ऊपर, जैसे कि जोसाफट है, जोसाफट बोधिसत्व ग्रीक में है, कुछ खाली छोटे-छोटे एक फैक्ट बताकर मैं फिर इसको अपनी बात को पूरा करूँगा कि जरथुस नरेश खुसरू ने छठी शताब्दी में, ये सब मैंने बुद्ध का चक्रवर्ती साम्राज्य पुस्तक में लिखा हुआ है, जातक कथाओं का फारसी भाषा में अनुवाद किया था। फारसी से ये सीरियाई भाषा में अनुवाद हुए, सीरियाई से ये अरबी में अनुवाद हुए और पाली के बहुत से शब्द इसके नाते फारसी, सीरियाई, अरबी ज़बान में घुल मिल गए। दमिश्क के संत जॉन ने भगवान बुद्ध की जीवनी का ग्रीक भाषा में अनुवाद किया था, बालाम और जोसाफट नाम से, और वो जोसाफट शब्द बोधिसत्व के लिए प्रयुक्त हुआ है। भाषाएं और शब्द यात्रा करते करते, जैसे इलायची है, इलायची जो इल है, इल, ये शब्द मूलतः तमिल भाषा का है और इलायची जो थी यमन लोगों को, यूनानियों को बहुत प्रिय थी और भारतीय मसालों की बड़ी दीवानगी थी, मसाले और रेशम, इसलिए संस्कृत भाषा में इलायची के लिए जो शब्द है वो यमन प्रिय है। यूनानियों ने सबसे पहले नाटकों में पर्दे का प्रयोग किया, जो पर्दा गिरता और हटता है, तो इसलिए संस्कृत नाटकों में पर्दे के लिए जो शब्द है वो शब्द है यवनिका, क्योंकि यवनों ने शुरू किया था। शब्दों से आपको बड़े रूट मिल जाते हैं, बड़ी जड़ें मिल जाती हैं। अरबी भाषा का शब्द है बुत, अलबुत, अलबुदासफ, ये बुद्ध बोधिसत्व का अरबी रूपांतरण है। अरबी जबान का समन्यास वो भिक्षुओं के लिए प्रयोग हुआ है।
जो बात अभी हम यहाँ पर अपनी पूरी करना चाहते हैं <clears throat> कि आप में से बहुत थोड़े से लोगों को पता होगा, पिछले 18 साल से भारत में पाली भाषा का एक महान उत्सव चल रहा है। 18 साल से उत्सव चल रहा है। हमारे बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर छठी संगीति में शामिल हुए थे बर्मा में। अभी जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि सुबह सुबह जब इस कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ, वहाँ हम चले आ रहे थे दीक्षा भूमि से, और वो पंद्रह बीस बेटियाँ थीं, कभी तीन शरण दिखा रही, कभी पंचशील दिखा रही, कभी आर्य सत्य दिखा रही, कभी आर्य अष्टांग मार्ग दिखा रही, कभी प्रतीत समुत्पाद दिखा रही हैं। तो मैं डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी से कह रहा था कि ऐसा कार्यक्रम हमें लखनऊ में करना चाहिए। सरस्वती सर ने कहा आप वहाँ करिए, हम इन सबको वहाँ लेकर आएंगे। हमारे बाबा साहब छठी संगीति में शामिल हो रहे हैं, जहाँ थेर महाथेर अरहत मौजूद हैं। बाबा साहब के मन में एक ख्याल नहीं आया होगा कि काश की अगली संगीति भारत में हो। भारत से संगीतियों का क्रम शुरू हुआ भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद। पहली संगीति राजगृह में होती है, सप्तपर्णी गुफा में। दूसरी संगीति कालाशोक के काल में होती है। तीसरी संगीति अपने आप में अनूठी, बेजोड़, बेमिसाल सम्राट अशोक के समय में होती है। संगीति के साथ एक परंपरा ही चली आ रही है और परंपरा आज तक चल रही है। संगीति जब भी होगी, पहली संगीति में तो सारे के सारे के सारे अरहत थे, आने वाली संगीतियों में भी अध्यक्ष हमेशा अरहत रहे हैं, अध्यक्ष हमेशा अरहत रहे हैं। दूसरी संगीति में भी सबकामी की अध्यक्षता थी और सबकामी वो अरहत थे जो पहली संगीति में भी सम्मिलित हुए थे। उनकी उम्र 120 साल की थी। दूसरी संगीति पहली संगीति के 100 साल के बाद हुई थी। मैं उसके सारे ऐतिहासिक विवरण के विस्तार में नहीं जा रहा हूँ। तीसरी संगीति सम्राट अशोक के समय में हुई और सम्राट अशोक ने सारी दुनिया को धम्म से जीत लिया, जो पहले तलवार से जीतने के अभियान पर निकले थे, लेकिन उनके अंदर रूपांतरण हुआ मोगलीपुत्र तिष्य के द्वारा, और उन्होंने उस संगीति में सारी दुनिया में संगीति संपन्न होने के बाद, संगीति जब भी होती है, पहली संगीति सात महीने चली थी। संगीति जब भी होती वो एक दो दिन का सेमिनार संगोष्ठी नहीं होती है, महीनों चलती है। तो भिक्षुनी विजया मैत्रेयी जी ने एक प्रश्न भी उठाया था और बड़ा अच्छा प्रश्न उठाया कि हमें इसमें संशोधन की आवश्यकता है। सच ये है, जो प्रोटोकॉल कहता है वो संशोधन हम आप लोग नहीं कर सकते। ये संशोधन जब भी होगा संगीति ही करेगी, थेर महाथेर करेंगे, उसके ऊपर मोहर लगेगी किसी अरहत की, अरहत की अध्यक्षता में होगी, तभी वो होगा। चौथी संगीति श्रीलंका में हुई, जब पहली बार पूरे त्रिपिटक को लिपिबद्ध किया गया। पांचवी संगीति बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के जन्म के 20 साल पहले 1871 में बर्मा में हुई। और छठी संगीति बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के रहते हुए बर्मा में हुई। और बर्मा में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने ऐसा एक जनश्रुति, लोकश्रुति सुनी, ऐसी चली आ रही परंपरा भगवान के समय से कि महापरिनिर्वाण के ढाई हजार साल के बाद भारत की भूमि से एक उपासक के द्वारा धम्म का पुनरोदय होगा। ये बाबा साहेब ने उन्नीस सौ चौवन में बर्मा में सुना और जैसे उनके मस्तक में रोशनी कौंध गई और वो 12 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को डॉक्टर आर एल सोनी के कार्यालय में बर्मा में, जो इंटरनेशनल बुद्धिस्ट सोसाइटी के वो चेयरमैन थे, उनसे बड़े प्रमुदित कंठ से कहा, मैंने धम्म दीक्षा का पक्का निश्चय कर लिया है। ये बाबा साहब बर्मा में कहते हैं, चौवन में कहते हैं, और बाबा साहब वहीं गणना कर लेते हैं कि भगवान के महापरिनिर्वाण 2500 साल ढाई हजार कब हो रहे हैं। पता चला 1956 में हो रहे हैं। ये निर्णय बाबा साहब वहां कर लेते हैं कि हम ये यहाँ पर दीक्षा लेंगे। और जैसा कि वो महान बोधिसत्व की घोषणा है कि यदि मैं 10 साल और जीवित रहा तो भारत को बुद्धमय कर दूंगा। बोधिसत्वों के संकल्प में छोटे मोटे संकल्प नहीं होते हैं। इन संकल्पों में ऊर्जा होती है, उनके प्राण सम्मिलित होते हैं, उनकी चेतना सम्मिलित होती है। ये बड़ा हम इसको संयोग कहेंगे कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के महाप्रयाण के ठीक 50 साल के बाद दुनिया के बौद्ध देश मिलकर ये संकल्प लेते हैं कि हम बोध गया में अब त्रिपिटक चैंटिंग करेंगे। 2006 से त्रिपिटक चैंटिंग बोध गया में शुरू हुई और सारे थेरवादी देश इकट्ठा होकर चैंटिंग करते हैं। जब त्रिपिटक का चैंटिंग करते हैं, त्रिपिटक का पाठ करते हैं, तो क्या करते हैं? पाली भाषा का उत्सव है वो। वो पाली भाषा का उत्सव है। वो 18 साल से अनवरत चल रहा है।
पिछले सत्र में अब तक सुत्त पिटक का संगायन पूरा हो गया है। अभी जो ताजी ताजी चैंटिंग हुई बोध गया में, उस दिन से विनय पिटक का शुरू हुआ है। मैंने पूछा बहन वांगमो डिक्सी से कि अभी ये कब तक पूरा होगा, तो कह रही मैंने भी भिक्षुओं से पूछा था, वो पूरा उसको लिपिबद्ध करते हैं कि इस साल यहाँ तक की पाठ हो गया है, वहाँ पेपर मार्क लगाया, उसको रजिस्टर में लिखते हैं, सबके साइन होते हैं, अगले साल फिर वहीं से पाठ शुरू होता है। तो कह रही हैं कि 2043 तक पूरे त्रिपिटक का पाठ पूरा हो पाएगा। आप ये बताओ, दुनिया के सारे देश इकट्ठा होके भारत में त्रिपिटक का पाठ कर रहे हैं और हर दो साल के लिए कोई एक देश उसका आयोजक देश होता है, चीफ ऑर्गेनाइजर होता है। 18 साल में मैं भी वियतनाम गया तो वियतनाम में मैंने ऐसे एक हज़ार रुपये एयरपोर्ट पे कैश कराया, तो मुझे एक्सचेंज काउंटर पे दो लाख चालीस हजार डैंग मिले। दो लाख चालीस हजार। मैं बड़ा खुश हो गया कि यहाँ की मुद्रा, हमारी मुद्रा मतलब इतनी मजबूत है कि यहाँ की मुद्रा में हमको दो लाख चालीस हजार डैंग मिल रहे हैं। मैंने सोचा पहले तो चाय पीऊँगा, पानी, <laughs> फिर पानी पीऊँगा, कुछ नाश्ता करूँगा, उसके बाद अपने मित्रों के लिए खूब सारे मैं आज उपहार खरीदूंगा। जब मैं पानी पीने गया और चाय पिया एक रेस्टोरेंट पे, तो मेरे पास सिर्फ अट्ठारह हजार डैंग बचे। दो लाख बारह हजार खाली चाय और पानी में चले गए। तो मैं बैठे बैठे मुस्कुराता रहा। उस दिन मैंने अपनी डायरी में लिखा कि आज लाखों की तो मैंने चाय पानी पी लिया। मैं ये प्रसंग बता इसलिए रहा हूं कि विगत दो वर्ष इंटरनेशनल त्रिपिटक चैंटिंग का आयोजक देश वियतनाम था। दो वर्ष तक उसने आयोजन किया। एक बार की चैंटिंग में औसतन ढाई करोड़ रुपया खर्च होता है, यानी दो बार में पांच करोड़ रुपया। मैंने गणना किया कि वियतनामी मुद्रा में जिसकी मुद्रा इतनी कमजोर है, भारत की रुपए की तुलना में जिसकी मुद्रा इतनी कमजोर है, उसने भी दो साल तक इंटरनेशनल त्रिपिटक चैंटिंग का सारा का सारा खर्चा वहन किया। अपनी मुद्रा में औसतन पंद्रह अरब डैंग उसने इकट्ठा किए। पंद्रह अरब डैंग। आप अंदाजा लगा सकते हैं कितने बड़े पुण्य का काम। और हमारे देश में ये आयोजन 18 साल से हो रहा है, आज तक भारत ने नहीं सोचा कि इस आयोजन का जिम्मा हम भी लें। हम क्या सोचते हैं, बौद्ध धर्म का उत्थान कोई और करेगा।
हमारा धम्म है, हमारी आस्था है, दूसरा क्यों करेगा? बैठ के खाली ट्वीट करना और फेसबुक पे कमेंट करना, इससे थोड़े रूपांतरण होगा। रूपांतरण उन योजनाओं से हो गया जिसकी योजना की आपको संकेत डॉक्टर प्रभु गणपाल जी ने दिया है कि हमें कहीं जिंदा बौद्ध दिखाई देना पड़ेगा। हमें पाली भाषा को उत्थान करना है तो सीखनी होगी ना, अपने बच्चों को सिखानी होगी। स्कूल में ना पढ़ाई जा रही हो, लेकिन हर मुस्लिम भाई अपने बच्चों को अरबी सिखाता है, उसको कुरान शरीफ पढ़ना सिखाता है। हर सिख भाई अपने बच्चों को गुरबाणी सिखाता है, वो लिपि सिखाता है, हर मुस्लिम सिखाता है। हिंदू तो पूछो ही मत क्या नहीं सिखाते हैं। चार श्लोक दस श्लोक तो हर किसी को, अनपढ़ को भी याद रहते हैं। हम न सीखते हैं और न सिखाते हैं तो कैसे रूपांतरण होगा? हमने पिछले साल मैन वांगो डिक्सी से अनुमति लिया, हम यहीं बोधि वृक्ष के नीचे हम लोग परित पाठ करेंगे। बहुत सी बहनें यहाँ बैठी हैं, बहुत से बंधु यहाँ बैठे हैं। हमने चार महीने तक अनवरत ऑनलाइन प्रतिदिन परित पाठ का आयोजन किया, आषाढ़ी पूर्णिमा से आश्विन पूर्णिमा तक, और हम सब फिर इकट्ठा हुए बोध गया में। और इस बार हमने बोध गया में बाबा साहेब के महाप्रयाण दिवस 6 दिसंबर पर, 6 दिसंबर पर वहीं बोधि वृक्ष की छांव में बैठकर परित पाठ किया। और न केवल पाठ किया, पिछले साल हमने स्पॉन्टेनियस घोषणा की, इस बार हमने लिखत पढ़त में घोषणा कर दी है। बाबा साहेब के धम्म दीक्षा के 70 साल 1926 में पूरे हो रहे हैं, 2026 में पूरे हो रहे हैं। 2025 और 2026 की त्रिपिटक चैंटिंग का जिम्मेदार भारत होगा। मैं वैसे क्षमा याचना सहित कह रहा हूं कि खाली ताली बजने से काम होगा नहीं, सच बता रहे हैं, खाली ताली बजने से काम होगा नहीं। हमारे जितना जिम्मा है अपने सामर्थ्य, हमने ये निर्णय लिया है। हम अपने समन्वय सेवा संस्थान के जरिए उसके लिए न्यूनतम 50 लाख रुपया उसको डोनेट करेंगे। हम इतना हमारी क्षमता में है। क्षमता में कैसे है? हमारे संस्थान के सारे मेंबरान ने अपनी एसआईपी, एफडी और कोई न कोई ऐसी पॉलिसी खोल ली है जो हम 2025 में अगले साल उसको हम ब्रेक करेंगे और वो डोनेशन हम इंटरनेशनल त्रिपिटक चैंटिंग काउंसिल को देंगे कि भारत इसका आयोजन करे। आप प्रबुद्ध लोगों के बीच में ये बात मैं इस नाते कह रहा हूं, जब तक हम दुनिया के सामने जागृत बौद्ध नहीं दिखाई देंगे कि हम जागे हुए हैं और हम जिम्मेदार बौद्ध नहीं दिखाई देंगे, आप सोचो ना कि ये चैंटिंग दुनिया के इतने सारे देश इकट्ठा होते, तकरीबन 35 देश तो जेन्युइनली आते हैं पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक। अभी इस साल जो रजिस्ट्रेशन हुआ है करीब 8000 लोगों का हुआ है, 8000 भिक्षुओं का।
और सिर्फ एक दिन के, एक दिन के खाने का खर्चा बारह लाख तीस हजार रुपया आता है। हम वहाँ हर साल एक लाख रुपया देते हैं। शुरू शुरू में हम बीस हज़ार रुपया दे पाते थे, फिर हम तीस हज़ार पे आए, फिर पच्चीस पे आए, फिर पचास पे आए। इस साल हमने डेढ़ लाख रुपया वहाँ पे दान किया, जिसमें सुबह का नाश्ता भर हो जाएगा। हम सोचते हैं कि वहाँ कुछ नहीं तो थोड़ी सी तो पुण्य करें हम, थोड़ा सा तो हमारा भारत का योगदान दिखाई दे। और जिस दिन जब हम वहाँ 6 दिसंबर को बाबा साहेब के परिनिर्वाण दिवस पर हम वहाँ जब परित्त पाठ कर रहे थे, हमें बहन वांगमो ने एक घंटे का समय हमारे लिए अलग किया था। उस दिन अपनी चैंटिंग को स्थगित किया। आप सोचे सारे देशों के लोगों की चैंटिंग को स्थगित करके उन्होंने हमें समय दिया कि भारत के उपासक को सब के सब सफ़ेद वेशभूषा में एक साथ, जिसका रिहर्सल हम चार महीने से रेगुलर कर रहे थे, वो सुधा मोहिले बहन देखो बैठी हैं यहाँ पर, और कई सारी बहनें बैठी जो लगातार हमारे साथ जुड़े रहे। किसी दिन सौ लोग, कभी डेढ़ सौ लोग, कभी अस्सी लोग, कभी सत्तर लोग। उसमें पूज्य भदंत ज्ञान ज्योति, भदंत ज्ञाना लोग, भिक्षु लोग, पूज्य भिक्खुनी धम्मदीना, वो सब अंतिम दिन में उनका आशीर्वाद मिलता था। आटा नाटी सुत्त हमेशा ही हम पाठ कराते थे, किसी भिक्षु से ही उनसे निवेदन करते थे। पाठ पूरा होने के बाद सभी को कुछ ना कुछ हमने दान किया। तो जब हम वहाँ छः दिसंबर को बोधि वृक्ष की छाँव में बैठकर पाठ कर रहे थे, तो पाठ समापन होने में दस पंद्रह मिनट बचे थे। एक भिक्षु मेरे पास आए, वो देख रहे थे कि this fellow is leading the programme. तो मेरे पास आए, माइक मेरे पास था, मेरे कान में धीरे से कहा, मेरे गुरुजी कुछ कहना चाहते हैं डॉक्टर अंबेडकर के बारे में। I am from Thailand, my name is so and so and my master Phra so and so, वो कुछ कहना चाहते हैं। तो मैंने पूछा कितनी देर की बात करेंगे? कहने ओनली फाइव मिनट्स। तो ऐसे तो हमारे साथ भंते प्रियदर्शी जी थे, पूज्य भिक्खुनी धम्मदीना जी थी। तो मैंने उनसे निवेदन किया कि इससे अच्छी बात क्या होगी कि हमें अंतर्राष्ट्रीय महासंघ का आशीर्वाद मिल रहा है, हमें उनसे आशीर्वाद लेना था। मैंने उनसे निवेदन किया भंते जी इनको, कहने ठीक कोई बात नहीं उपासक जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। और जब हमारा परित पाठ पूरा हुआ तो वो भंते जी ने आशीर्वाद के शब्द तो उपासक उपासिकाओं को कहे ही, साथ ही बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के बारे में जो उन्होंने गौरव में शब्द कहे कि भारत की धरती पर आज जो बुद्ध धम्म दिख रहा है, इसका एकमात्र श्रेय बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को है। दुनिया इसको मान रही है, लेकिन हम उसको किस तरह रिप्रेजेंट करें।
हमारे देश में ये बड़ा महान एक आंदोलन चल रहा है और ये जो अखिल भारतीय पाली भाषा साहित्य सम्मेलन नागपुर में हो रहा है, मैं आप लोगों को भी आह्वान करूंगा, आप भी अपने घर में गुल्लक बनाइए, थोड़े थोड़े दान इकट्ठा कीजिए। जब इस महान आयोजन का भारत आयोजक होगा, चीफ ऑर्गेनाइजर होगा, ये आपका थोड़ा सा दिया हुआ दान आपके पुण्य में वृद्धि तो करेगा करेगा, इसका इंटरनेशनल मैसेज जाने वाला है। दुनिया को ये मैसेज मिल जाएगा, संदेश मिल जाएगा कि भारत के बौद्ध अब जिम्मेदारी लेने वाले बन गए हैं, भारत के बौद्ध अब जागृत बौद्ध दिखाई दे रहे हैं। और ये स्थिति आने लगी, हम जितने जिम्मेदार होते जाएंगे, मेरे मन के अंदर सपना है, मेरे मन के अंदर परिकल्पना है, मेरा इंट्यूशन ऐसा कह रहा है, मेरी अंतर्दृष्टि ऐसे कह रही है कि दुनिया के बौद्ध जो बोध गया में इकट्ठा हो रहे हैं, भारत में सातवीं संगीति की संभावनाएं पैदा हो रही हैं और ये भारत में होंगी, लेकिन उस समय हम तैयार होंगे कि नहीं होंगे। जैसा कि डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी ने बताया कि हम कितनी बार प्रचारित करते हैं, किसी को कोई रिस्पांस नहीं आता है, क्योंकि हम सोए सोए से हैं। हमें जागृत होना होगा, जगह जगह संस्थाएं खोलनी होंगी, पाली भाषा को लेकर, चैंटिंग को लेकर अपने बुद्ध विहारों को केंद्र बनाना होगा। इन बुद्ध विहारों में हमें परित्य पाठ के अभियान चलाने होंगे, ताकि हमारा अपनी संस्कृति के साथ आत्मीय दिली जुड़ाव पैदा हो। और जिस दिन हम ये करने में समर्थ हो गए, तो सबसे बड़ी बात जो मुझे रह रह कर आकर्षित करती है कि संगायन जब भी होता है, संगीति जब भी होती है, अरहत की अध्यक्षता में होती है। यदि हम ये त्रिपिटक चैंटिंग करा ले गए, दुनिया के सारे देशों में संदेश जाएगा कि भारत अब तैयार है, कोई अरहत होगा जिसकी अध्यक्षता में भारत में सातवीं संगीति होगी, हम उसमें कुछ सेवा कर रहे होंगे, चाहे हम भोजन दान करा रहे हों, हम चाहे पानी ही पिला रहे हों, चाहे भिक्षुओं के आसन ही लगा रहे हों। और इस अवसर की सबसे बड़ी कीमती घटना जिसकी तैयारी और जिसका आह्वान हम डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी को पिछले दो साल से कर रहे हैं, उस काम में लगे हुए हैं। पांचवी संगीति में मिलिंद पन्हो ग्रंथ अनुत्रिपिटक के रूप में सम्मिलित हुआ बर्मा में। हम चाहते हैं कि सातवीं संगीति में बुद्धा एंड his धम्मा ग्रंथ पाली भाषा में अनुवाद होकर सातवीं संगीति में शामिल हो।
जब संगीति के अध्यक्ष और थेरो महाथेरो महासंघों के सामने बाबा साहेब का ये ग्रंथ आएगा, पाली भाषा में अनुवाद होके, जिसका गौरव डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल जी, मैं उनसे कहता हूँ आपको समय की कमती है तो अपने शिष्यों को दीजिए, सबसे आप कराइए और करा के फिर इसका अल्टीमेट कंपाइलेशन आप कीजिए और ये किताब जितनी जल्दी आ जाए उतना अच्छा है। मैं तो कहूँगा डॉक्टर साहब से आप इसकी यही घोषणा करो, किताब आ कर रही है, कुछ नहीं तो 2025 में तो इसका विमोचन करना चाह रहे हैं कि बोध गया में इसका विमोचन हो। तो ये काम बड़ा कीमती काम है और गंभीर काम है। जैसे कि अभी आपसे आह्वान किया गया पाली भाषा के लिए करना है, हमें इन कामों के लिए भी अपने को दृढ़ संकल्पित होना है। अपने घर में एक गुल्लक बनाइए, उसमें कुछ थोड़े थोड़े दान इकट्ठा कीजिए, कुछ वहाँ के लिए धान इकट्ठा कीजिए, कुछ चावल इकट्ठा कीजिए, कुछ सब्जी इकट्ठा कीजिए, कुछ कीजिए ताकि भारत अपनी संस्कृति को वापस पा सके। तो इस अवसर पे जो हमें यहाँ पर आपने समय दिया है, हम आपके बड़े आभारी हैं। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कह ही दिया है कि अगला ये सम्मेलन हम लखनऊ में कराएंगे। ये अखिल भारतीय पाली भाषा का सम्मेलन अगला सम्मेलन लखनऊ में कराएंगे। लखनऊ में हर साल हम इंटरनेशनल त्रिपिटक चैंटिंग कराते हैं और ये 2018 से हमने लखनऊ और उत्तर प्रदेश के सारे बौद्ध स्थलों पे कराने का संकल्प लिया और वो बड़ा कामयाबी के साथ चल रहा है। और विगत दो वर्षों से हमको उत्तर प्रदेश सरकार से बड़ा सहयोग मिल रहा है। पांचों स्थानों की जो फंडिंग है, स्पॉन्सरशिप है, वो गवर्नमेंट ऑफ यूपी कर रही है। ये एक बहुत बड़ी बात है। और international Tripitaka chanting council Wangmo Dixey मुझसे कहते Rajesh, I am amazing, I am working in India since last eighteen years, this is first time when someone is supporting me in India. पहली बार ऐसा है जब भारत ने मुझे कोई ऐसा सहयोग कर रहा है। तो अभी हम डॉक्टर साहब से बात करें, आज सुबह ही वांगमो डिक्सी के साथ सुबह सुबह मेरे साथ वार्तालाप चल रही थी कि लखनऊ की तारीखें तय करना है। जो भी तारीखें तय हो गई, इरादा हमारा ऐसा है कि हम दो दिन का ऐसे ही सम्मेलन करेंगे और तीसरे दिन इंटरनेशनल त्रिपिटक चैंटिंग करेंगे। सारे विश्व के भिक्षु होंगे, सारे थेरवादी देशों के भिक्षु होंगे, हम पाली भाषा का सम्मेलन करेंगे। ये आपका अखिल भारतीय नहीं बल्कि अखिल विश्व पाली भाषा का सम्मेलन होगा, क्योंकि हमें इन चीज़ों को जितनी गंभीरता से लेना है, जितनी गंभीरता से लेना है, उससे भी ज़्यादा गंभीरता से सोचना है। How to do it, how to implement it. हम अपने भाव, सब उनको भाव बोलते हैं, सरस्वती सर को मैं भी कह रहा हूँ भाव, तो आपका बड़ा आभार है, आपने हमें यहाँ अवसर दिया अपनी बात रखने के लिए। और बाकी सब यहाँ प्रबुद्ध लोग हैं, ऐतिहासिक बातें और तथ्यात्मक बातें आप विस्तार से सुन चुके हैं। जो बात मुझे कहने के लिए था वो मैंने आपके बीच कही, आपने अवसर दिया, आपका अनंत आभार। न होता है। जय भीम।